अब बच्चों हम स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों center of mass. किसी भी बॉडी के मोशन में अगर हम देखें, ठीक है, तो बॉडी की स्टेबिलिटी की बात हो रही हो, बॉडी का इक्विलिब्रियम स्टेटस की बात हो रही हो, ठीक है, बॉडी पे नेट फोर्स की बात हो रही हो, वो center of mass वहां पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। पता है आपको, मैं एक चीज बताऊं आपको, जो हम net external force equal to mass into acceleration लिखा करते थे ना प्यारे बच्चों। अब सोचो अगर बॉडी अलग-अलग टाइप की हो, ठीक है, रैंडम शेप की हो, ठीक है, और बॉडी चल रही है, ठीक है, कोई किधर चल रहा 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 है, ऐसे चल रही है बॉडी, ठीक है, आगे भी जा रही है बॉडी, ठीक है, और घूम भी रही है, कुछ तो अलग तरीके से इसका रैंडम मोशन। तो पता है यहाँ पे ये एक्सेलरेशन किस पॉइंट का होगा, बताओ तो जरा, मैं आपको नाम दे दूं ए बी सी डी। यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है बॉडी पे कि हर एक का एक्सेलरेशन अलग-अलग है, हर एक की वेलोसिटी अलग डायरेक्शन में, हर एक का रास्ता अलग-अलग है। तो फिर net external force equal to जो हम लिखते थे, है ना, मास ऑफ बॉडी में लिख दूं अगर आपके सामने कि मास ऑफ बॉडी कंप्लीट ले ली, तो ये एक्सेलरेशन किसका होता था बच्चों? तो मैं आपको आज बता दे रहा हूं, ये एक्सेलरेशन होता था center of mass का, ठीक है। यस, center of mass वो पॉइंट है जिसपे नेट एक्सटर्नल फोर्स, यहां पे मास इनटू एक्सेलरेशन वाले फॉर्मूले में एक्सेलरेशन center of mass का था। तो बच्चों हम आज center of mass को पता करने वाले, center of mass, ठीक है, is the most important point in the body. इसके मोशन को स्टडी कर लिया तो आप मैकेनिक्स की स्टडी में एक्सपर्ट बन सकते हो। इसके मोशन को स्टडी करना अगर आपको नहीं आया तो आपका मैकेनिक्स कमजोर रह जाएगा बच्चों। एक छोटा सा मैं आपके सामने, है ना, एक चीज आपके सामने बोलता हूँ। सोचिए बच्चों, एक बेसबॉल का बैट है। बच्चों आपने बेसबॉल का बैट देखा है? या फिर सोचो एक नॉर्मल आपके पास रॉड ही है, चलो ठीक है, समझ गए, ये एक आपकी रॉड है, है ना। आपने क्या किया बच्चों, इस रॉड को आपने थ्रो किया है हवा में, या चलो मेरे पास ये पेन है, पेन, इसको पेन को ऐसे थ्रो किया, ठीक है, घुमा के, है ना। तो अगर मैं इस पेन को ऐसे थ्रो करता हूँ ना घुमा के, ठीक है, ये, ठीक है, इसको मैंने ऐसे घुमा के थ्रो किया है, ठीक है। तो ये बेटा जब आगे जा रहा होता है ना, ठीक है, तो इसका मोशन कैसा होगा, ये रास्ते में ऐसे गोल गोल घूमते घूमते ऐसे जा रहा होगा, ठीक है। तो काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है मोशन की स्टडी, ठीक है। जब हर पॉइंट का मोशन अलग-अलग होता है तो काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है मोशन की स्टडी। अभी तक क्या होता था, इस चैप्टर से पहले पॉइंट ऑब्जेक्ट्स लेते थे, सब पॉइंट मास ही लेते थे, लेकिन अब हम क्या लेंगे, बॉडी की लेंथ होगी, बॉडी की हाइट होगी, बॉडी की विड्थ होगी, बॉडी का डायमेंशन ज्यादा होंगे, वॉल्यूम होंगे, तो अब हर पॉइंट का मोशन अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। हर पॉइंट का मोशन अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे हर पॉइंट का अपना अलग-अलग मोशन हो रहा हो। ये जब यहाँ से यहाँ आएँगे तो ये घूमते घूमते आएँगे, ठीक है। जैसे मैं अगर आपको थोड़ी देर बाद का लोकेशन बताऊँ तो यही थोड़ी देर बाद जब रॉड होगी, सोचो ऐसे हो गई रॉड, ठीक है, और ए घूम के इधर आ जाएगा, ठीक है, A B C D E. तो आप देखो ये ए का मोशन थोड़ा घूमते घूमते आगे जा रहा है, नहीं, ठीक है, ऐसे मोशन होगा कुछ, ठीक है। ये मोशन तो बड़ा कठिन है, इसको कैसे स्टडी करें, करेंगे इसको भी स्टडी, बट यहाँ पे एक पॉइंट है जिसका मोशन बहुत आसान है, ठीक है। अगर सोचो मैं यहाँ पे सोचूं कि मैं अपना मास center of mass पे कंसंट्रेट कर दूँ, इस पूरी बॉडी का मास मैं अगर center of mass पे कंसंट्रेट कर दूँ और फिर इसको थ्रो करता हूँ, ठीक है, तो इसका रास्ता सिर्फ सिंपल प्रोजेक्टाइल मोशन होता है, चाहे बॉडी के हर पॉइंट का रास्ता अलग-अलग हो, ठीक है। थोड़ी देर बाद बॉडी फिर से टर्न हो गई, ठीक है, तो ए को मैं अब ये घुमा के यहाँ बना देता हूँ, ठीक है, ये वापस से ऐसे हो गई A B C D E, ठीक है। तो ए का मोशन तो ऐसे गोल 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 घूमते हुए आगे जा रहा है, तो, तो कठिन है। तो इस बॉडी का मोशन कैसे स्टडी करें, तो हम स्टडी करेंगे पहले center of Mass का मोशन। Center of Mass का मोशन बहुत आसान है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम क्या क्या करेंगे, टुडेज क्लास, ठीक है, आज हम position of centre of mass निकालना चालू करेंगे। सबसे पहले हमें center of Mass की पोजीशन निकालते आनी चाहिए, ठीक है। फिर हम motion of centre of mass पे आज बात करेंगे कि center of Mass का मोशन कैसा होगा, उसको स्टडी कैसे किया जाएगा। आइए बच्चों, सबसे पहले है ना position of centre of mass पे बात करते हैं। Position of centre of mass, ठीक है। तो बहुत ही छोटे तरीके से, सिंपल तरीके से बताऊँगा, आपने टेंथ क्लास में ये पढ़ा हुआ है, ठीक है। आइए, है ना, सोचो बच्चों, दो सेम मास है अगर, है ना, सेम मास, तो center of mass कहाँ पे होगा? एकदम बीच में। ये तो पूरा कॉमन सेंस है, ठीक है। Center of Mass आपका होगा मिड पॉइंट, यस, अगर सेम मास है तो। अच्छा, अगर सेम मास ना हो है तो ठीक है, अगर एक मास छोटा है और एक मास बहुत हैवी है तो, तो जाहिर सी बात है center of Mass आपका हैवी वाले मास की तरफ होगा, हैवी वाले मास की तरफ होगा center of Mass, तो ये इस तरफ होगा center of Mass बेटा, यहाँ पे हैवी वाले मास की तरफ होगा, ठीक है। छोटा एम इधर, बड़ा एम इधर, center of Mass बड़े एम की तरफ होगा। अब यहाँ पे हम इसको कैसे लिखते हैं, आइए, center of Mass divides, ठीक है, है ना, this line joining masses in inverse ratio, joining masses in inverse ratio बच्चों, in inverse ratio of their masses, of their masses. Center of Mass जो है ना बेटा, ये इनवर्स रेशियो में डिवाइड करता है। जैसे इसका मतलब क्या है, सोचो बेटा ये वाला रेशियो को मैं या ये डिस्टेंस को आर वन कह दूं, ये वाले डिस्टेंस को बेटा मैं आर टू कह दूं, तो आर वन बेटा स्मॉल एम से डिस्टेंस है ना, तो आर वन को लिखो inversely proportional to small M. R two बेटा स्मॉल एम से डिस्टेंस है, तो आर टू को आप लिखिए inversely proportional to capital M. समझ गए? अब आप रेशियो लीजिए, तो जब आप रेशियो लेंगे तो small R by capital, small R by R two क्या आ गया, R one by R two, capital M by small M. समझ में आए इनवर्स रेशियो? आर वन के इनवर्स में है स्मॉल एम, आर टू के इनवर्स में है capital M. R one small M से दूरी, आर टू कैपिटल एम से। यहां तक समझ में आ गया? जल्दी से बताओ फटाफट से, यहां तक समझ में आ गया क्या बच्चों? बताओ फटाफट से, बताओ फटाफट से, बताओ बच्चों। यस बच्चों, कम ऑन कम ऑन। चाहिए क्या हर्ष आपको? ऐसा है क्या उत्कर्ष? मैं बोलता हूं यार ऐड कराने के लिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। अब देखिए यहां पे मैं आपको सिखाना चाहूंगा, ठीक है, कि हमने यहाँ पे अगर इसके कोऑर्डिनेट कुछ दे दिए एक्स वन वाई वन, ठीक है, चले, और इसके कोऑर्डिनेट अगर मैंने दे दिए एक्स टू वाई टू, याद है, तो इसके center of Mass के कोऑर्डिनेट्स कैसे लिखा लोगे बताओ?
बताओ बच्चों, बताओ बताओ बताओ। तो आपको याद है इंटरनल सेक्शन फॉर्मूला करा करते थे, ये रेशो को इससे मल्टीप्लाई करते थे और ये रेशो को इससे मल्टीप्लाई करते थे, क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे। तो R one into X two plus R two into X one upon R one plus R two, याद है बच्चों? और देखो यहाँ से आर वन को रेशो है ना, R one by R two ratio है, तो आर वन को मैं कैपिटल एम लिख रहा हूँ, आर टू को मैं स्मॉल एम लिख रहा हूँ इसी में, तो ये हो गया capital M X two plus small M X one upon capital M plus small M. अब ये बहुत आसान फॉर्मूला आ चुका है आपके सामने, देखो अगर आप इसे ध्यान से, तो मास है कैपिटल एम, एक्स टू उसी का कोऑर्डिनेट है, जिसका मास उसी का कोऑर्डिनेट प्लस जिसका मास उसी का कोऑर्डिनेट अपॉन टोटल मास। तो यहाँ से मैं आपको center of Mass की पोजीशन का फॉर्मूला दे रहा हूँ, कैपिटल एम वन, चलो M one X one plus M two X two upon M one plus M two. Y coordinate of centre of mass का फॉर्मूला होगा एम वन वाई वन, बच्चों जिसका मास उसी का कोऑर्डिनेट उससे मल्टीप्लाई कर दो, M two Y two upon M one plus M two. और Z coordinate of centre of mass क्या होगा बच्चों, M one Z one plus M two Z two upon में M one plus M two. बहुत ही आसान, मास रखो जिसका उसी के कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई कर दो। पहला मास लिया, पहले मास के कोऑर्डिनेट से ही उसको मल्टीप्लाई किया, दूसरा मास लिया उसको अपने कोऑर्डिनेट से मल्टीप्लाई किया, फिर आपको मास से डिवाइड करके center of Mass आ जाए। सोचो आपके लिए मैं दो पॉइंट दे देता हूँ, पाँच के जी है आपने zero comma minus one comma two पे रखा है, ठीक है। बी है बेटा आपका, है ना, दस के जी, इसको आपने रखा है minus three comma five comma minus two पे, ठीक है। जल्दी से center of Mass का कोऑर्डिनेट, जल्दी से बच्चों center of Mass का कोऑर्डिनेट बताइए फटाफट से, बहुत आसान सवाल है, हर बच्चे का आंसर चाहिए, ठीक है। I want everyone to give the answer. बताओ बच्चों फटाफट से क्या आ रहा है। बिल्कुल युवराज, हंड्रेड परसेंट बेटा।
Yes Saurabh, yes, hashtag eighty twenty four बच्चे, शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अक्षत देखो बेटा, डॉक्टर ने आपको क्या एडवाइस दी है उस हिसाब से आप डिसीजन लो बच्चे। यस, आई सपोज थोड़ी देर तो देख सकते हो बेटा, जब तक आपको परेशानी ना हो, है ना। आजा, अरे वाह, धीरू भाई इज द फर्स्ट वन। अंकुर श्रीवास्तव कह रहा है सर मुझे center of mass बड़ा हार्ड लगता है। Ankur Srivastava, I can totally relate to you. मैं भी जब पहली बार इलेवेंथ में आया था मेरे को भयंकर हार्ड लगा था, ठीक है, वो तो मेरे को ड्रॉप ईयर में समझ में आया था। मैं बहुत आसान तरीके से आपको सिखाऊंगा अक्षत वर्मा, है ना। अंकुर सक्सेना, यस, बस आपको मेरे साथ कंसिस्टेंट रहना है, लगातार रहना है और मस्त तरीके से अपन सीखेंगे, ठीक है। तो jee mains का center of mass कठिन नहीं है बेटा, मैं आपको ये कहना चाहूँगा jee mains में बहुत ज़्यादा कठिन चीज़ें नहीं पूछ रहे, ठीक है बच्चे। अंकुर, आपसे एडवांस में ज़रूर कठिन है, एडवांस के लिए प्रिपरेशन ज़रूर बहुत अच्छी है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों, center of mass का एक्स कोऑर्डिनेट अगर मैं निकालूं तो M one into X one plus M two into X two upon में एम वन प्लस एम। देखिए क्या हो गया, ये आ गया बेटा माइनस टू। धीरू भाई बच्चे आपने सिर्फ टू बोला था क्या? माइनस टू आ रहा है बच्चा, माइनस टू आ रहा है, चेक करो पुष्पा, माइनस टू आ रहा है, माइनस के साथ बताना है। एम वन इसी का वाई कोऑर्डिनेट, एम टू इसी का Y coordinate upon M one plus M two. ये हो गया माइनस फाइव प्लस पचास, तो आई थिंक ये फोर्टी फाइव आ रहा है अपॉन फिफ्टीन। क्या ये प्यारे बच्चों प्लस थ्री आ रहा है? जल्दी से बता दो, क्या सर सही कर रहे हैं? पहला मास इंटू उसी का जेड कोऑर्डिनेट, दूसरा मास इंटू उसी का जेड कोऑर्डिनेट, है ना बच्चों। देखो तो क्या आया, ये माइनस बीस प्लस दस, तो आई थिंक ये माइनस दस बाय पंद्रह आ रहा है, ये माइनस टू बाई थ्री आ रहा है क्या दोस्तों? फटाफट से बताओ, ये माइनस टू बाई थ्री आ रहा है क्या? सौरभ यादव चेक करो तो बच्चों, है ना, फटाफट से करो। ये दस माइनस बीस माइनस दस बाय पंद्रह माइनस टू बाई थ्री, क्या आपका final answer center of mass का कोऑर्डिनेट ये आया है क्या? Minus two comma plus three comma plus two by three. जल्दी से कंफर्म करो। अच्छा वो नहीं भेजा क्या मंगेश? अभी लेक्चर के बाद भेज दूंगा पक्का बेटा, अभी लेक्चर के बाद भेज दूंगा। यस पक्का।
अरे बहुत यूजफुल है एंटरप्रेनर, मेंस में इजी आता है ये चैप्टर, छोड़ के नहीं जाना है। Center of Mass निकालना कितना आसान है। यस करेक्ट। अब देखो धीरू भाई कह रहे हैं माइनस साइन क्या बता रहे हैं। धीरू भाई बेटा कोऑर्डिनेट है ना, देखो आ जाओ। सपोज बेटा धीरू भाई आपका है ना ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट, याद है धीरू भाई? यहाँ पे एक्स पॉजिटिव, वाई भी पॉजिटिव, यहाँ एक्स नेगेटिव, वाई पॉजिटिव, यहाँ पे दोनों नेगेटिव, यहाँ पे एक्स पॉजिटिव, वाई नेगेटिव, याद है ना बच्चे धीरू भाई? तो अगर आपका Center of Mass यहाँ पे आए तो दोनों प्लस है, यहाँ पे आए एक माइनस एक प्लस, यहाँ पे दोनों माइनस माइनस, यहाँ पे एक्स प्लस वाई माइनस। तो position of center of mass निकाल रहे हैं ना बेटा, ये तो टू डी में बताया मैंने, थ्री डी में जेड कोऑर्डिनेट भी आएगा। तो position of center of mass के लिए आपको कोऑर्डिनेट माइनस है तो माइनस बताना पड़ेगा, प्लस है तो प्लस बताना पड़ेगा। आइए अब पोजीशन वेक्टर में Center of Mass की आप लिख सकते हो। पोजीशन वेक्टर के टर्म्स में पहला मास इंटू उसकी पोजीशन वेक्टर प्लस दूसरा मास इंटू उसका position vector upon M one plus M two. ये है आपका Center of Mass का फॉर्मूला पोजीशन निकालने का। अब बच्चों अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करता हूं समय के साथ, differentiate with respect to time, तो मेरा एक सवाल है आप लोगों से कि भैया बताओ मेरे को आर का डिफरेंशिएशन टाइम के रिस्पेक्ट में क्या होता है। बच्चों पोजीशन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, टाइम के रिस्पेक्ट में पोजीशन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है, rate of change in position क्या होती है, वेलोसिटी। वेलोसिटी यानी ये आपको मिल जाएगी वेलोसिटी, और वेलोसिटी को फिर से करेंगे जब हम डिफरेंशिएट तो मिल जाएगा एक्सेलरेशन। तो आइए करके सिखाते हैं, इसको डिफरेंशिएट करते हैं। तो velocity of center of mass आपके सामने है m one v one plus m two v two upon m one plus m two. कैसे आया सर, कैसे आया? देखो देखो मैं सिखाऊं, इसका डिफरेंशिएशन वेलोसिटी हो गया। मास को तो भैया कांस्टेंट रखोगे ना, आर का डिफरेंशिएशन हो गया v, मास को तो कांस्टेंट रखोगे, आर का डिफरेंशिएशन v, और ये तो एक अलग से कांस्टेंट रखा हुआ है, यानी velocity of center of mass भी बड़ी आसानी से आ जाती है। बस जिसका मास है, पहला मास पहले की वेलोसिटी रखो मल्टीप्लाई, दूसरा मास दूसरे की वेलोसिटी रखो multiply, upon M one plus M two कर दो। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैंने यहाँ वेक्टर दिखाया है, यानी plus I minus I plus J minus J का खास ध्यान रखना है। जल्दी से लिख दो plus I minus I प्लस जे माइनस जे का खास ध्यान रखना है। जैसे अभी धीरू भाई ने भी सवाल पूछा था कि सर माइनस कैसे बताएं, तो माइनस के साथ जवाब देना है, ठीक है बच्चे, ध्यान रखो अच्छे से, फटाफट से लिखो कि plus I minus I, plus J minus J, plus K minus K का खास ध्यान रखें क्योंकि ये फॉर्मूला वेक्टर में चल रहा है। फिर से करेंगे जब हम डिफ्रेंशिएट, वेलोसिटी का डिफ्रेंशिएशन आ जाएगा एक्सेलरेशन, मास वन पहला एक्सेलरेशन प्लस मास टू दूसरा acceleration upon M one plus M two. समझ गए बच्चों? पक्का कंफर्म? चले थोड़ा सा खेले, थोड़ा सा खेले अब इन सवालों में। बताइए जल्दी से बताओ फटाफट फटाफट, come on come on come on, yes शाबाश। बताइए बेटा, बताइए बताइए जल्दी से बताओ, क्या हो गया, क्या हो गया? यस बिल्कुल बिल्कुल प्रणव, जल्दी लेंगे बेटा, यस डू नॉट वरी, आ जाओ, चलें आगे। यस आओ अब खेलते हैं इन सवालों पे। एक छोटा सा मैं आपके सामने एक छोटा सा सवाल पेश करता हूँ, ठीक है। सोचो यार, एक ऑब्जेक्ट है ए, है ना, दो केजी बेचारे का मास दे देते हैं, इसको वाई एक्सिस पे रखा है, तो इसके कोऑर्डिनेट मैं आपको देता हूँ zero comma two comma zero. Simple simple simple. एक पॉइंट है बी, इसको मैं दे देता हूँ यार फोर के जी, इसके कोऑर्डिनेट में दे देता हूँ four comma zero comma zero. Simple है, सिंपल है, सिंपल है। अब मैंने क्या किया, इनको वेलोसिटी भी दे दी, ये ऊपर जा रहा है, है ना, दस जे कैप से, ठीक है, द वेलोसिटी वाई में दे दी, इसकी वेलोसिटी इधर दे दी, इसकी मैं दे दी पांच आई कैप, ठीक है, ये वेलोसिटी पांच आई कैप। अब आपसे बहुत सिंपल सा सवाल है कि find position and velocity of center of mass at this instant, find position and velocity of center of mass at this instant, at this instant. करो बच्चों, find position and velocity of center of mass at this instant. बताइए बताइए बच्चों, फटाफट से बताइए। यस फटाफट से बताइए। नहीं भेजी क्या मैंने अभी तक अक्षत? आई थिंक भेजी है ना, नहीं भेजी तो मैं आज चेक करता हूं बेटा। यस बिल्कुल बेटा, फटाफट से बताओ तो दोस्तों क्या आ रहा है आंसर। बहुत आसान सवाल से शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है, इतना आसान सवाल है सब बच्चे कर पाएंगे, है ना। सबसे पहले क्या चाहिए सर हमें? Position of center of mass चाहिए। तो पहले मेरे को कोऑर्डिनेट्स लिखने दो, ठीक है। टू के जी के कोऑर्डिनेट्स क्या क्या हैं, है ना, टू के जी के बेटा कोऑर्डिनेट्स क्या क्या हैं, तो इसके zero comma two comma zero, four K G के बेटा है फोर कॉमा जीरो कॉमा जीरो। आप अगर इसका पोजीशन वेक्टर लिखना चाहो, ठीक है, पोजीशन वेक्टर लिखना चाहोगे तो इसका पोजीशन वेक्टर क्या आएगा, zero I plus two J. इसका पोजीशन वेक्टर क्या आएगा, four I plus zero J. अब देखो बच्चे, आप क्या कर सकते थे, आप बेटा यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट अलग निकाल सकते हो center of mass का, वाई कोऑर्डिनेट अलग निकाल सकते हो center of mass का, है ना, जैसे हमने किया, या फिर आप पोजीशन वेक्टर इकट्ठा रख सकते हो। तो ये वाले फॉर्मूले का तो हमने एक सवाल करके दिखा दिया, तो कोऑर्डिनेट्स अलग-अलग आ गए, है ना। अब अगला सवाल मैं आपको इससे करके दिखाऊंगा। इसमें ना आई कैप जे कैप में आपको रखनी पड़ती है पोजीशन। आइए तो रख के बताते हैं फटाफट से, है ना बच्चों को। तो position of center of mass equal to M one और उसका पोजीशन वेक्टर, ठीक है दोस्तों, प्लस एम टू और उसका पोजीशन वेक्टर, है ना, divided by total mass M one plus M two. इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर जे कैप आ रहा है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे सोलह आई कैप आ रहा है, अपॉन में छः आ रहा है, ठीक है दोस्तों। अब मैं इसको ना एक तो डिवाइड करके आई कैप को पहले लिखूंगा, तो सोलह बाई छः ना, इसको eight by three, eight by three I cap plus ये हो गया two by three J cap. Basically अगर कोई center of mass का कोऑर्डिनेट पूछे तो आपका जवाब होगा eight by three comma two by three comma zero, ठीक है। कोऑर्डिनेट अगर कोई पूछ रहा है center of mass का तो ये है, और अगर पोजीशन वेक्टर कोई center of mass की पूछ रहा है तो ये है। ये हमने M one R one plus M two R two upon M one plus M two से किया। अब हम सेम फॉर्मूला लगा रहे हैं velocity of center of mass के, तो एम वन है ना इनटू वेलोसिटी, बेटा इसकी वेलोसिटी दस मीटर पर सेकेंड है जे कैप में, तो दस J cap, M one V one I cap J cap का ध्यान रखना है हमेशा। एम टू और ये वेलोसिटी है वी टू आई कैप में फाइव, समझे, upon M one plus M two. देखो क्या आया, ये हो गया बेटा बीस, ये भी हो गया बीस, तो बीस बाई छः I cap plus J cap metre per second velocity of center of mass. ये दो हमारे आंसर है। बताओ बच्चों फटाफट से बताओ, क्लियर पक्का?
यस, बहुत बढ़िया, क्या बात है, क्या बात है, जेब बात बच्चों, जेब बात, यस यस, ठीक है। तो आ जाओ, है ना, ये हो गया आपका, बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही। बच्चे मैग्नीट्यूड बता रहे हैं तो इसका मैग्नीट्यूड ले सकते हो twenty by six into root two, perfect. तो देखो दोस्तों, इसकी लाइन में ज्वाइन कर दो एक बार, ये लाइन है, ठीक है। यहाँ पे center of mass का है यहाँ eight by three comma two by three, यानी वाई कोऑर्डिनेट कम है, एक्स ज्यादा है, यहाँ पे कहीं आया center of mass, ठीक है, इस लाइन पे लाई करेगा center of mass, और फोर के जी के करीब था center of mass. फिर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, ठीक है, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। वेलोसिटी भी दिखा दो sir, I cap plus J cap में जा रही है, यानी ये इस तरफ जा रहा है, ठीक है। तो ये मिला, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रहा है वेलोसिटी center of mass की, तो center of mass इधर जा रहा है और इसकी कोऑर्डिनेट इस तरफ थी, थोड़ा सा इधर। तो ये है पोजीशन और velocity of centre of mass. अब मैं आगे चलता हूं, सोचो थ्री पार्टिकल सिस्टम हुआ तो, सोचो थ्री पार्टिकल सिस्टम हुआ तो इसका मास है M one X one Y one Z one, M two X two Y two, ठीक है, जेड टू, ये M three X three Y three हो गया। इस सेटअप का आपसे कोई पूछे center of mass निकाल के दो, तब आप क्या कर रहे होगे, ठीक है। तब देखो हम क्या करेंगे, सुनना मेरी बात। center of mass का सर ने स्टार्टिंग में क्या बोला था कि सारा मास उठा के वहां रख देते, ठीक है। हमारे कुछ कैलकुलेशन पर्पस के लिए, हर जगह ये नहीं करते, कुछ कैलकुलेशन पर्पस के लिए सारा मास उठा के center of mass पे रख देना, ठीक है, कुछ कैलकुलेशन के लिए, सब जगह नहीं। अब देखो यहाँ पे मैं एक काम कर सकता हूँ, सर ने दो का फॉर्मूला लिखा है तो मैं इन दोनों को हटा देता हूँ, ठीक है, और इनके center of mass पे इनका पूरा मास रख देता हूँ। तो ए बी को हटा दिया और यहाँ पे हमने मास रख दिया total M one plus M two, और ये हो गया centre of mass of A and B. अच्छा, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या क्या हो जाएंगे, M one X one plus M two X two upon में M one plus M two, और सिमिलरली वाई कोऑर्डिनेट होगा ये, ये हो गए इसके कोऑर्डिनेट्स, है ना प्यारे बच्चों। ये आ गया, इन दोनों को हटा के इसके center of mass पे हमने सारा मास रख दिया और उसका कोऑर्डिनेट निकाल लिया। अब ए और बी तो चले गए, बचा सी। अब आप क्या करो, इन दोनों का center of mass निकालो, ठीक है, कंसेप्ट समझ में आया? तो इन दोनों का center of mass निकाला, ठीक है, ए और बी हटा दिए, फिर जो ये center of mass है इसका सी के साथ, तीसरे वाले के साथ center of mass निकालो। कैसे करेंगे सर, इसका मास इंटू इसके कोऑर्डिनेट, इसका मास इंटू इसके कोऑर्डिनेट अपॉन में टोटल मास, इसका मास इंटू इसका कोऑर्डिनेट, इसका मास इंटू इसका कोऑर्डिनेट डिवाइडेड बाय टोटल मास, जैसा ही करोगे आएगा देखो क्या, तीन बार जुड़ जाएगा। कॉमन सेंस से ये तो आप समझ ही गए होंगे, सेम पैटर्न चल रहा है, बस अब तीन मास आ जाएंगे। सही है बच्चों, पक्का कंफर्म। चार होंगे तो क्या होगा, plus M four X four upon में प्लस एम फोर, पांच होंगे तो plus M five X five upon में एम फाइव, इस तरीके से आ जाए। समझे? बताओ बच्चे, क्लियर? हाँ हाँ पूछो बेटा, क्या हुआ क्या हुआ, जल्दी से बताओ बेटा क्या हुआ। प्रणव, किस चीज में डाउट है? अभी मैं सिखाता हूँ, बोलो तो बच्चों, अभी मैं सिखाता हूँ। यस, बहुत बढ़िया, समझ गए बेटा, पक्का कंफर्म, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, यस। <laughs> तो ये हो गया आपका, है ना। अच्छा, तो इसे position vector of center of mass को हम कह सकते हैं, ठीक है, कि M one R one plus M two R two ऐसे चलते जाएगा, whole divided by total mass, ऐसे चलते जाएगा। यानी इसको आप ऐसे लिख सकते हो, सिग्मा एम आर, ठीक है, आई लिख देता हूँ, आई इक्वल टू वन से आई इक्वल टू एन, जितने भी पार्टिकल्स है, डिवाइडेड बाय टोटल मास, ठीक है। या फिर सिग्मा एम लिख दो, है ना, sigma M I R I upon में सिग्मा एम, ठीक है, है ना, आई इक्वल टू वन से एन, आई इक्वल टू वन से एन, ठीक है। थोड़ा डरावना एक्सप्रेशन है, बट सिग्मा हमें क्या बता रहा है कि आपका समेशन है। चले बच्चों आगे इस पे सवाल करें फटाफट से। अब हम अलग-अलग आपको ज्योमेट्रीज देंगे, उनके अलग-अलग आप center of mass निकाल के दीजिए, ठीक है। डन, पक्का, तैयार हैं, तैयार हैं, तैयार हैं? यस, अरे वाह, देखो अंकुर श्रीवास्तव जी क्या कह रहे कि सर आप ना मेरे दो लाख वाली कोचिंग से भी अच्छा पढ़ाते हो। <laughs> यस यस बेटा, आ जाओ आ जाओ, बहुत आपके लिए बहुत अच्छी मेहनत हो रही है, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। यस आइए, जैसे मैं आपको बहुत सिंपल सवाल देता हूँ, बहुत कॉमन सेंस का सवाल है, मैं चाहता हूँ तुरंत जवाब आए। अगर मैं आपसे इक्वल मासेस रख के स्क्वायर बनाता हूँ, ठीक है, स्क्वायर बनाया मैंने इक्वल मासेस रख के, तो बताओ center of mass कहाँ आएगा, ठीक है। अगर मैं आपसे बेटा इक्वल मासेस रख के ट्रायंगल बना रहा हूँ तो center of mass किधर आएगा, रेक्टेंगल बना रहा हूँ तो center of mass किधर आएगा, बताओ जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। बिल्कुल सही सोचा आपने, एकदम सेंटर पे, इसका यहाँ से डायगोनल के इंटरसेक्शन पॉइंट पे और यहाँ पे सेंट्रोइड पे। तो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि अगर सिमेट्री है, मासेस सेम है, मासेस सेम है, सिमेट्री है, तो center of mass will be at geometric centre, है ना, उस ज्योमेट्री का जो भी सेंटर है वहाँ पे लाई करेगा center of mass अगर सिमेट्री है तो, ठीक है। चलो, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है मास इनके अलग-अलग हो, मास इनके अलग-अलग होंगे तो center of mass भारी वाले की तरफ थोड़ा सा झुका हुआ हो। तो अगला सवाल आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस आपने दे दिए सर, और यहाँ पे एक आपने स्क्वायर बना दिया है सर, ठीक है। मासेस सर ने दे दिए इसके वन के जी ओरिजिन पे रखा है, टू के जी, थ्री के जी, फोर के जी, ठीक है। स्क्वायर की लेंथ आपको दे रहे हैं, ठीक है, थ्री सेंटीमीटर, और वन के जी ओरिजिन पे रखा है। तो आपको इनके कोऑर्डिनेट खुद से निकालने हैं, जैसे थ्री आगे चलोगे तो इसका coordinate three comma zero, three और ऊपर भी चले गए थ्री कॉमा थ्री, फिर इसका जीरो कॉमा थ्री, ऐसे कोऑर्डिनेट खुद से निकालने पड़ते हैं। कोऑर्डिनेट्स खुद से निकालिए, find center of mass of system, find center of mass की पोजीशन, जल्दी बताओ फटाफट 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 बताएँगे, ठीक है, एकदम यस, एकदम शाबाश, फटाफट से बताइए। वेरी गुड बच्चों, वेरी वेरी गुड, जे बात, यस बताइए। बताइए दोस्तों। हाँ कौन सा बेटा, कौन सा, कौन सा वाला प्रणव? बिल्कुल बेटा अभी समझा देता हूँ कौन सा प्रणव आपको समझना है। एक बार सवाल बता दो बेटे। यस, एक बार सवाल बता दो प्रणव, बिल्कुल उसको हम करेंगे। आइए पहले मैं लिख देता हूँ फटाफट से कोऑर्डिनेट्स, ये खुद से निकालने थे कोऑर्डिनेट्स, है ना। कोऑर्डिनेट कोई नहीं निकलवाएगा, आपको खुद से निकालने आना चाहिए, ठीक है। ये कोऑर्डिनेट्स हमने खुद से निकाले, फिर आप M one X one M two X two कर दीजिए ना, तो यहाँ पे center of mass की मैं डायरेक्ट ना पोजीशन वेक्टर निकालता हूँ, ठीक है, आई कैप जे कैप में एक लाइन में आंसर आ जाए। तो one into zero plus zero, zero I zero J, है ना, वन का तो हो गया। टू के लिए करोगे तो थ्री आई, थ्री के लिए करोगे तो three I plus three J, और फोर के लिए कर रहे हो तो थ्री जे आ रहा है बस। अपॉन में टोटल मास क्या है, one plus two plus three plus four. अब देखो आगे चलते हैं, ये तो हट गया, ये सिक्स आई में आए और ये नाइन आई में आए, तो नौ और छः पंद्रह आई आपको टोटल मिल रहा है। आगे बढ़ते जे देखते हैं, यहाँ पे नौ जे हो चुका है, नाइन जे, और यहाँ पे बारह जे हो चुका है, तो नौ जे प्लस बारह जे इक्कीस जे, अपॉन में एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, तो बेसिकली ये आ गया one point five I cap plus two point one J cap, यानी center of Mass का जो कोऑर्डिनेट है वो है one point five comma two point one. क्या बोलते हो बच्चों, क्या बोलते हो, क्या बोलते हो, क्या बोलते हो? बहुत बढ़िया, आशुतोष धीरू भाई है ना, इन्होंने जवाब दे दिया, और बाकी बच्चे भी जवाब दिया करो फटाफट से एकदम, ठीक है। एक्साइटमेंट बना रहता है क्लास में, इंटरेक्शन चलते रहना चाहिए, ठीक है। यस, शाबाश, है ना, बिल्कुल बेटा, वी इफेक्ट, यस। चलें आगे, अगले सवाल पे आगे बढ़ाते हैं। अब एक मैं सवाल आपको दे रहा हूँ जिसमें इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रहा हूँ, कोऑर्डिनेट्स आप खुद से निकालिए, ठीक है। आओ बच्चों, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, है ना, जिसकी एक तो ओरिजिन पे रख दे रहा हूँ, ठीक है। अब आप खुद से करो, ए बी सी, है ना, क्या नाम देते हैं यार इसको, चलो दो के जी दे रहे, इसको तीन के जी दे रहे, इसको बेटा हम छः के जी दे दे रहे, है ना। Equilateral triangle L L N. अब मैं आपको कोऑर्डिनेट्स नहीं दे रहा हूँ, लेंथ आपको दे दे रहा हूँ बस। लेंथ है बेटा आपकी, ठीक है, टू रूट थ्री मीटर, ये लेंथ है, ठीक है। लेंथ कितनी है, टू रूट थ्री मीटर। आइए करिए फाइंड center of Mass. तो पहले तो आपको बेसिक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आनी चाहिए कि भैया इसका कोऑर्डिनेट जीरो जीरो ओरिजिन पे रखा है, तो यहाँ से एल लेंथ एक्स में चले तो ये two root three comma zero. अब आपको यहाँ से आधा चलोगे तो एक्स आधा और वाई निकाल के इसका कोऑर्डिनेट निकालना होगा, फिर M one X one, M two X two, M three X three upon total mass, M one Y one, M two Y two, M three Y three upon total mass, ऐसे करके center of Mass निकालेंगे। लेकिन सबसे पहले इंडिविजुअल के निकालिए। यस, किसमें बेटा, किसमें प्रणव? टू प्रीवियस क्वेश्चन में। टू प्रीवियस क्वेश्चन मतलब आ जाओ, बिल्कुल बेटा, है ना, मैं आता हूँ, है ना। प्रणव बताना फटाफट से यार दोस्त, किसमें डाउट है? इसमें डाउट है क्या प्रणव? है ना, कुछ नहीं किया बेटा, कुछ नहीं किया। पहले इनके कोऑर्डिनेट्स निकाले, इनके कोऑर्डिनेट्स निकाले और फिर center of Mass का कोऑर्डिनेट निकाला, बस फॉर्मूले में वैल्यू रखी।
फिर इसकी वेलोसिटी दी हुई थी, इसकी वेलोसिटी दी हुई थी, फिर m one v one m two v two upon m one plus m two करके center of Mass की वेलोसिटी निकाली। बस आई कैप जे कैप का ध्यान रखना है। आई कैप जे कैप अगर ध्यान नहीं रहा तो आप मिक्स करके गलती कर दो। देखो जिसने आई कैप जे कैप नहीं लगाया वो क्या करता, दो इंटू दस बीस और ये बीस चालीस बाई छः कर देता, वो गलत हो जाता ना। आपको आई कैप जे कैप हमेशा अच्छे से ध्यान रखना है। समझ गए प्रणव? आसान सवाल है बेटा। आओ चलो बच्चों जल्दी से ये करके बताओ फटाफट से। आओ थोड़ा कोऑर्डिनेट्स निकालने में हेल्प की जाए बच्चों की। तो टू के जी बेटा zero comma zero, three K G बेटा आपका है ना L comma zero, X axis पे रखा है यानी two root three comma zero. अब बची है ए की कोऑर्डिनेट, तो बीसी के एकदम मिड पॉइंट से ए जा रहा हो, ये समझना है आपको। तो ए का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो है इस लेंथ का आधा, एल बाई टू। तो ये लेंथ कितनी है? टू रूट थ्री का आधा बेटा, आधा, ये होगी length one two root three by two, तो one root three basically root three हो गया एक्स कोऑर्डिनेट। अब वाई कोऑर्डिनेट कैसे लिखोगे? देखो बच्चों ये लेंथ है एल, ये एंगल है सिक्सटी डिग्री, तो ये वाली लंबाई कितनी होगी बेटा? आप कंपोनेंट ले लो ना इसका, इसका एक्स में होगा एल कॉस सिक्सटी, लेकिन इसका सामने होगा एल साइन सिक्सटी। ये वाली लंबाई जो वाई है, जो हाइट है, वो है एल साइन सिक्सटी, यानी two root three into root three by two, two से टू कटा थ्री आ गया, रूट थ्री कॉमा थ्री। ऐसे आपको सबसे पहले इंडिविजुअली सबके कोऑर्डिनेट्स निकालने थे, उसके बाद आप कर लो center of mass M one into X plus Y, M two three K G into two root three I cap plus six into root three I plus three J upon में total mass two, two plus three plus six. आइए ठीक है, एक साथ ही कर देते सर क्या। आई कैप जे कैप जो भूलेगा उसका कभी नहीं आएगा सही जवाब, ठीक है, बहुत क्लियर हो जाइए। तो आई कैप में हो गया सिक्स रूट थ्री, यहाँ से भी सिक्स रूट थ्री, तो twelve root three I cap plus J cap में क्या हो गया छः तीन अट्ठारह अपॉन में मास कितना है पाँच और छः ग्यारह। बच्चों क्या आपका आंसर यह है twelve by eleven root three comma eighteen by eleven, centre of mass के कोऑर्डिनेट। बताओ बच्चे, बताओ बताओ बताओ, क्या कंफ्यूजिंग है सविता, बताओ बेटा। हाँ इंडिविजुअल निकालने का ना, इंडिविजुअल के लिए आप क्या करो, कंपोनेंट्स लिया करो सविता, ऐसे ट्रायंगल बनाया करो छोटे छोटे, अपने आप आ जाएगा, घबराओ मत, है ना। बीसी के हाफ पे ए है तो एक्स एक्सिस का कोऑर्डिनेट तो हाफ हो गया है ना, और फिर ये वाली लेंथ का वाई कंपोनेंट लिया तो हमको हाइट मिल गई, ये हाइट ही तो है वाई कोऑर्डिनेट, तो इसका कंपोनेंट ले लिया। आया बेटा समझ में?
पक्का? कंफर्म कंफर्म, जल्दी से बताओ। हाँ फिर से बताता हूँ प्रणव, देखो आपकी ये लंबाई कितनी थी एक्स में बेटा, आपकी ये लंबाई कितनी थी, ये लंबाई थी टू रूट थ्री, आपने आधा कर दिया तो ये लंबाई हो गई रूट थ्री, तो एक्स कोऑर्डिनेट आपका ए का आ गया इस तरीके से रूट थ्री, समझ गए? तो ए का रूट थ्री ऐसे आ गया। फिर आपने क्या किया सर, देखो ये थी एल, मेरे को ये चाहिए वाई, है ना, तो ये बेटा सिक्सटी डिग्री ना, तो आप यहाँ पे sine sixty equal to perpendicular upon hypotenuse कर सकते थे। फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किया, लेंथ दी थी बेटा, साइन रखा, root three into root three, three आ गया। क्लियर बेटा? इस तरीके से आपने इसका वाई कोऑर्डिनेट लिखा। बताओ बच्चों जल्दी से बताओ, आया समझ में? सविता ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो आप, ऐसे भी ट्रायंगल बना के कर सकते हो, है ना सविता? चले बेटा आगे, यस बहुत बढ़िया। अब देखो मैं आपको अगली चीज क्या बता रहा हूँ, ठीक है, अब मैं अगली चीज आपको बता रहा हूँ, shift in position of center of mass, ठीक है, shift in position of center of mass. सोचो दो पार्टिकल हैं ए और बी, ठीक है, इसको कहीं यहां से यहां पे लिखेंगे, इसको कहीं यहां से यहां पे लिखेंगे, ठीक है, तो इसका जो चेंज है, चेंज वो डेल्टा एक्स वन है, इसका जो चेंज है, चेंज वो मान लेते हैं डेल्टा एक्स टू है, ठीक है, या वाई में चेंज हो रहा है तो वाई ले लो, delta y one delta y two. अब position of center of mass में कितना चेंज है, तो ए में चेंज इतना है, बी में चेंज इतना है, तो change in position of center of mass वो सिंपल सेम फॉर्मूला से यही आ जाए। समझे क्या दोस्तों? इसी तरीके से चेंज इन पोजीशन वेक्टर की बात हो तो वो same change in position one plus M two into change in position vector two का है ना। अब यहाँ पे चेंज की बात है, डेल्टा क्या होता है बेटा, फाइनल माइनस इनिशियल। मैं आपको बता दूं, डेल्टा बेटा चेंज बता रहा है आपका, उसका मतलब होता है फाइनल माइनस इनिशियल, है ना। जल्दी से लिखो दोस्तों, फटाफट से लिखो, फटाफट से लिखो, ठीक है, फटाफट से लिखिए, फटाफट से, है ना, जल्दी से लिखिए एकदम, शाबाश। अब देखिए एक सवाल है आपके सामने, है ना, एक आपके सामने यहाँ पे पाँच केजी रखा है और यहाँ पे दस केजी रखा है, इनके कोऑर्डिनेट्स नहीं दिए, ठीक है, इनका मास दिया, कोऑर्डिनेट्स नहीं दिए। कहीं होगा center of mass यहाँ पे दस केजी की तरफ होगा कहीं, यस दस केजी की तरफ होगा कहीं। अब आपसे क्या बोल रहा है, अब आपसे बोल रहा है कि फाइव केजी इज मूव्ड, है ना, टू सेंटीमीटर राइटवर्ड्स, फाइव के जी को राइट में लेके गए इस तरफ दो सेंटीमीटर, ध्यान से सुनो, how much ten K G must be moved so that center of mass does not move, so that center of mass does not move, so that center of mass does not move. करो तो बच्चे, करके बताओ जल्दी से। Center of mass वही रहना चाहिए, center of mass चेंज नहीं करना चाहिए। फाइव का चेंज दे दिया, दस का चेंज पूछा है, center of mass नहीं होना चाहिए चेंज। यहाँ पे डायरेक्ट इस फॉर्मूले का application, center of mass change नहीं होगा मतलब डेल्टा एक्स को जीरो रखोगे, डेल्टा आर को जीरो रखोगे, उसमें तो कोई चेंज आया ही नहीं है। यस, चलो बच्चों करके बताओ तो फटाफट, कम ऑन कम ऑन, फटाफट से करके बताओ। यस, फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ, बताइए बच्चों, बताइए बताइए। यस, ओके, अरे वाह अली जायद खान, बहुत सारा प्यार बच्चे, हेलो अली, बिल्कुल अली उससे भी कर सकते हैं। यस, नहीं नहीं बेटा प्रिंस, होगा होगा, बिल्कुल होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। आइए सेम फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं, तो जीरो डेल्टा एक्स कॉम को जीरो ले ली, ये इधर गया ना यानी आई कैप में गया, तो फाइव के जी into two I cap plus ten K G into delta R two लिख देता हूँ अपॉन, बस ये पंद्रह को इधर भेजोगे जीरो, ये उधर जाएगा तो minus ten I cap equal to ten delta R two, तो ये कट गया, तो डेल्टा आर टू क्या आ गया बेटा, डेल्टा आर टू क्या आ गया बेटा, डेल्टा आर टू आ गया minus one I cap, minus one I, समझ गए? डेल्टा आर टू क्या आ गया, minus one I cap, clear, पक्का? यस, डेल्टा आर टू क्या आ गया, माइनस वन आई कैप, है ना, समझ गए? डेल्टा आर टू आ गया माइनस वन। अच्छा इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि दस के जी को इस तरफ वन सेंटीमीटर चलना होगा, दस के जी इस तरफ आएगा वन सेंटीमीटर, तब जाके center of mass वही रहेगा। ठीक है, अगला सवाल। अच्छा अब मैं आपको center of mass की शिफ्टिंग दे देता हूँ।
सोचो पाँच केजी भी यहाँ है, दस केजी भी यहाँ है। अब सवाल क्या बोल रहे हैं देखो, फाइव केजी मूव्ड अप, ठीक है, बाय है ना टेन सेंटीमीटर, फाइव केजी को ऊपर लेके गए दस सेंटीमीटर से, है ना, फाइंड है ना how much ten KG must be moved, how much ten KG must be moved so that center of mass rises, ठीक है, by height, center of mass rises by height दो सेंटीमीटर। Center of mass ऊपर चढ़ना चाहिए दो सेंटीमीटर, पांच केजी ऊपर चढ़ चुका है दस सेंटीमीटर, तो दस केजी को ऊपर कितना ना चढ़ाना पड़ेगा ऊपर, ये सवाल है। करो। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों का सही जवाब है। वेरी गुड दोस्तों, वेरी वेरी गुड। बताइए बताइए फटाफट से, हो गया? चलूं क्या मैं आगे? जल्दी बताओ फिर आगे चले, अगले कंसेप्ट पे बढ़ते हैं, अगले सवाल को चलाते हैं। बताओ बताइए बच्चों। हाँ yes, now the answers are dropping. ये हुई ना बात, आंसर आते रहने चाहिए वही, तभी तो मजा है जीवन में। <laughs> गलती हो तो भी चले, गलत आंसर हो तो भी चले, आंसर आते रहने चाहिए। यस, चलेंगे दोस्तों आगे, फटाफट से बताओ। हम्म, क्या बात है, बहुत बढ़िया। आओ, यस यस, परफेक्ट परफेक्ट, बिल्कुल सही कहा आप सभी ने। ठीक है, Center of Mass को ऊपर जाना है ना, तो डेल्टा आर जो Center of Mass का है वो है two J cap M one R one plus M two delta R two आपको निकालना है, upon M one plus M two. पंद्रह दूनी तीस, तीस में से पचास माइनस की माइनस बीस, माइनस टू जे कैप आ रहा है डेल्टा आर टू सॉल्व करके, यानी पाँच के जी को अगर ले गए आप ऊपर दस सेंटीमीटर, तो दस के जी को ले जाना पड़ेगा नीचे जनाब दो सेंटीमीटर। यस, तब जाके Center of Mass की हाइट राइज होगी दो सेंटीमीटर से। और ये सब बच्चों ने निकाल के रखा है, मजा आ गया। अब आगे चलते हैं अगली कहानी पे। अब थोड़ा नया कहानी सिखाया जाए बच्चों, ठीक है, थोड़ा सा नया कहानी सिखाया जाए बच्चों को। आइए बच्चों, क्या आप पसंद करोगे पहले समझना, ठीक है। हम motion of center of mass पे थोड़ी सी बात करते हैं। Motion of center of mass of system पे थोड़ी सी बात करते हैं। Motion of center of mass of system पे थोड़ी सी बात करते हैं, ठीक है बच्चों। अब ध्यान से हमें ये चीज समझनी है बहुत ही अच्छे तरीके से कि center of mass की है ना मोशन क्या है, center of mass किस तरीके से आ रहा है, ठीक है, चल रहा है, मोशन कैसा है, किधर जा रहा है, क्या हो रहा है, ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे फॉर्मूला कौन सा यूज करना है, जल्दी से बताओ सर, फॉर्मूला कौन से यूज करने हैं? ये वाले फॉर्मूले यूज करने हैं, position velocity acceleration, position velocity acceleration, position velocity acceleration, ये सब आपको यूज करने हैं, ठीक है। जैसे मैं एक बहुत बेसिक सवाल से स्टार्ट करूंगा कहानी को, ठीक है, कि मैंने क्या किया, दो मास ली, एम वन इसको रिलीज कर दिया, एम टू इसको भी रिलीज कर दिया, ये भी फ्री फॉल कर रहा है बेटा, ये भी फ्री फॉल कर रहा है बच्चे, नीचे ग्रेविटी दिया हुआ है। अब इन दोनों लाइन, इनको लाइन से जोड़ो, कहीं यहाँ बीच में center of mass होगा, उस center of mass का एक्सेलरेशन बताओ, center of mass का एक्सेलरेशन बताइए। इस सिस्टम के दो पॉइंट के सिस्टम का center of mass का एक्सेलरेशन बताइए, बताइए क्या होगा। Yes, very easy this is, very easy this is, बताइए क्या होगा। Very easy this is, very easy, very easy, very easy this is, yes, ठीक है, बहुत आसान है, जल्दी से बताइए, ठीक है, चलें आगे। हाँ बहुत बढ़िया, कितना आसान है, नहीं कितना आसान है बताओ। यस है ना, इसका जी हो गया, यस है ना, कैसे किया आपने देखो, अगर मैं इसका एक्सेलरेशन वन लिखता हूं तो वेक्टर में लिखना है माइनस जी जे, इसका एक्सेलरेशन लिखता हूं तो वेक्टर में लिखना है माइनस जी जे के। अब वो तो आप ऐसे भी बोल सकते थे कि दोनों मास का सेम एक्सेलरेशन है तो center of mass का भी एक्सेलरेशन वही होगा। तो एम वन इंटू ये आ गया प्लस एम टू इंटू ये आ गया, upon M one plus M. अब ये अगर मैं कॉमन लूँ बाहर तो आपका देखो ना यार मासेस तो कट गए दोस्तों। या आप कॉमन सेंस से बोल सकते थे कि मासेस दोनों का सेम है एक्सेलरेशन, तो center of mass का भी वही एक्सेलरेशन होगा ग्रेविटी से, ठीक है। अब मैं आपसे एक सवाल कहना चाह रहा हूँ, ठीक है, अब मैं आपसे एक सवाल कहना चाह रहा हूँ, आइए, ठीक है। देखिए सवाल, ये पाँच के जी है, इसको बारह मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से फेंका है, ये दस के जी, इसको फायर किया है, है ना, दस मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से, ठीक है, दस मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से इसको फायर किया है ना, दोनों को ऊपर फेंका है, ठीक है। अब मेरा सवाल है, आपको याद है मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हुआ करता था U square by two G, याद है कि अगर किसी पार्टिकल को ऊपर थ्रो करो तो काइनेमेटिक्स में मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या होता था, U square by two G. Maximum height आपकी कितनी जाती है, U square by two G. आपसे क्या पूछा है, फाइंड, पहला maximum height of five K G and ten K G, दोनों ने इंडिविजुअली कितनी maximum height achieve, initial velocity and acceleration of center of mass. इनका जो सिस्टम का center of Mass होगा उसकी इनिशियल वेलोसिटी और एक्सेलरेशन बताओ। फिर आपसे बोला है maximum height achieved by center of mass, कि center of Mass ने कितनी हाइट अचीव की, ये बताइए, जल्दी से बताइए बेटा। अली, ये क्लास अराउंड अराउंड इलेवन थर्टी तक चलेगी बेटा, यस इलेवन थर्टी तक ये क्लास अराउंड अराउंड चलेगी, समझ गए इस तरीके से। बताओ बेटा, कम ऑन, बताओ। बिल्कुल सही बेटा, बिल्कुल सही है ना, दोनों देखो एक्सेलरेशन तो दोनों का ग्रेविटी नीचे बेटा, ठीक है, है ना, वेलोसिटी अलग निकालना है आपको, एक्सेलरेशन अलग निकालना है। जल्दबाजी ना करें, जल्दबाजी करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। यस, जल्दबाजी ना करें। तो आइए सबसे पहले पहला पार्ट कर लेते हैं, U square by two G तो करना है, तो फाइव के जी के लिए U square by two G, one forty four by twenty. तो क्या फाइव के जी की मैक्सिमम हाइट सेवन पॉइंट टू आ रही है क्या दोस्तों? ठीक है, और टेन के जी की क्या हो जाएगी? U square by two G, यानी कितनी हो गई? पाँच मीटर। चेक करो दोस्तों फटाफट से। हाँ, अब आ जाते हैं initial velocity of center of mass. तो velocity of center of mass क्या हो जाएगी बेटा? M one V one plus M two V two upon M one plus कितनी हो गई? Sixty plus hundred, one sixty upon fifteen J cap. यही आ रही है क्या बच्चे आपकी बताओ? यही आ रही है क्या बच्चों बताओ, है ना? बेसिकली क्या हो जाएगी, इसको अगर मैं डिवाइड करूँ तो टेन पॉइंट सिक्स सिक्स आ रही मीटर पर सेकेंड जे कैप। ठीक है, acceleration of center of mass अगर आप देखो तो दोनों का एक्सिलरेशन तो ग्रेविटी है ना बेटा, दोनों का देखो इसकी इनिशियल वेलोसिटी दस है लेकिन एक्सिलरेशन तो ग्रेविटी है, इसकी भी इनिशियल वेलोसिटी बारह है लेकिन एक्सिलरेशन तो ग्रेविटी है, तो एक्सिलरेशन तो इसका भी ग्रेविटी आ जाएगा, है ना, यही अभी हमने किया था। तो एक्सिलरेशन इसका भी ग्रेविटी आ जाएगा माइनस टेन जी। तो इफेक्टिवली देखने पे ऐसा लग रहा है, इफेक्टिवली देखने में ऐसा लग रहा है कि center of Mass की इनिशियल वेलोसिटी है 160 बाय फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड और center of Mass का एक्सिलरेशन है माइनस जी। देखो यही लग रहा है, पक्का कंफर्म, कोई दिक्कत परेशानी, बस U square by two G कर दो, है ना। थोड़ी सी मुश्किलें तो हैं स्क्वायर करने में। <laughs> आओ, सोलह का स्क्वायर क्या होता है? दो सौ छप्पन, पंद्रह का स्क्वायर क्या? दो सौ पच्चीस, ये ठीक है। इसको कर लो जल्दी से सॉल्व, कितना आ रहा है फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ बेटा कितना आ रहा है, जल्दी से बताओ फटाफट से कितना आ रहा है। हाँ, फाइव पॉइंट सिक्स एट मीटर किसी ने कहा, ये आ जाएगा। समझ गए? हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है बेटा, बिल्कुल सही है, यस बिल्कुल सही आशुतोष। इसको दो से कट कर दो बेटा, तो one two eight zero upon two two five आ जाएगा। अब इसको पाँच से कट करो, सिंपलेट फ्रैक्शन में बता दो, तो पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। ये दूसरे का आंसर, ये तीसरे का आंसर। बताइए बच्चों, क्लियर? चलो क्या दोस्तों, जल्दी बताओ, समझ में आया क्या? शाबाश शाबाश, यस, शाबाश। अब देखो आगे चलते हैं अगले सवाल पे, ठीक है। अब अगले सवाल में ना आपको इंडिविजुअल एक्सेलरेशन भी खुद से निकालना है और center of Mass का एक्सेलरेशन भी खुद से निकालना है। यानी जो अगला सवाल है वो आपको NLM plus center of mass mix करके सवाल है, Newton's laws of motion plus center of mass को मिक्स करके सवाल दिया गया, ठीक है, दोनों को मिक्स करके सवाल दिया गया। आइए देखते हैं, ठीक है। पहले आपको एनएलएम लगाना है, इंडिविजुअल एक्सेलरेशन निकालना है, फिर आपको center of Mass का एक्सेलरेशन निकालना है। जैसे एक सवाल है, एटवुड मशीन है, दो डब्बे हैं जुड़े हुए हैं, एक का मास दे देते हैं हम पाँच केजी, एक का दे देते हैं चार केजी, ठीक है। तो find their individual accelerations and acceleration of their centre of mass. Find individual accelerations of blocks, ठीक है। दूसरा है ना, acceleration of centre of mass of blocks. ये ब्लॉक्स का जो center of Mass होगा उसका एक्सेलरेशन क्या होगा, तो पहले इन दोनों का ए ए निकालिए, फिर M one A one plus M two A two upon M one plus M two करके आएगा आंसर। जल्दी से बता दो फटाफट से। Come on come on guys, come on come on, yes, come on come on guys, come on come on. किस में बेटा, किस में प्रणव, किस चीज में बेटा? आ जाओ प्रणव। देखो वेलोसिटी में तो प्लस ही, प्लस ही लिखा है, देखो प्लस जे प्लस जे, लेकिन एक्सिलरेशन में बात करेंगे तो एक्सिलरेशन ग्रेविटी हमेशा नीचे होती है, इसलिए ग्रेविटी में माइनस जे माइनस जे लिखा है प्यारे बच्चे, इस तरीके से। यस, समझ गए, क्लियर, डन। कौन सा आईआईटीएंस मंगेश, कौन सा बेटा, कौन सा, किसका सेकेंड पार्ट रिपीट करूं? इसका सेकेंड पार्ट इनिशियल वेलोसिटी बेटा, बस फॉर्मूले में वैल्यू तो डाली, यहाँ पे कहीं कुछ डाउट है तो पूछो आईआईटीएंस। यस, कहाँ पे, इससे भी पहले वाले सवाल में, फाइव के जी का क्या हुआ, प्लस जे कैप होगा। अच्छा हाँ सॉरी, यहाँ पे जे कैप जे कैप लिखना था। यस थैंक यू प्रणव बच्चे, यहाँ पे जे कैप जे कैप लिखना था। यस आ जाओ, बाकी हमने सॉल्व तो सही किया। <laughs> अब यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे एक्सीलरेशन ऑफ इंडिविजुअल ब्लॉक्स निकालना है। तो देखो इसका एफबीडी क्या है, एमजी नीचे टेंशन ऊपर, ये भारी है तो नीचे जाएगा। इक्वेशन क्या बनेगी इसकी, 50 minus tension equal to mass into acceleration. इसका क्या है, 4 केजी, एमजी नीचे टेंशन ऊपर, एक्सीलरेशन ऊपर। तो इक्वेशन क्या बनेगी इसकी, tension minus MG equal to M A. इसको जोड़ दो, सॉल्व करो तो nine A equal to ten, A आ जाएगा टेन बाय नाइन। तो इन दोनों का एक्सीलरेशन है ten by nine. Center of mass का एक्सीलरेशन बताना है, simple, M one A one plus M two A two upon M one plus M two. यही आया क्या बच्चों बताओ, यही आया क्या बच्चों बताओ? यस यही आया क्या बच्चों बताओ? और ये कर दी आपने बहुत बड़ी गलती, गलत है ये। अरे भैया कितनी बार बोला सर ने आज की क्लास में I cap J cap minus I minus J का ध्यान रखना है। ये ऊपर जा रहा है तो ये प्लस जे कैप है, ये नीचे आ रहा है तो इसका माइनस जे कैप होगा ना। वो कौन करेगा, हैं? वो कौन करेगा? तुमको लग रहा है सर आएंगे टेस्ट में तुमको बताने, हैं बदमाश बच्चों, आई कैप जे कैप भूल जाते हो। तो 5 का क्या हो गया, minus ten by nine J cap. 4 का क्या हो गया, plus ten by nine J cap upon M one plus M two. Solve करना बच्चों, ठीक है। माइनस पचास प्लस चालीस माइनस दस upon eighty one, minus ten upon eighty one metre per second square J cap. ये है acceleration of center of mass. बिल्कुल सही Parikshit world, you are absolutely spot on. बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी वेरी गुड। चलें आगे, जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ। चलेंगे बच्चों आगे, बताओ फटाफट से बताइए बच्चों, चलें आगे। क्लियर आए समझ में?
ठीक है, आओ आगे चलते हैं। यस, है ना, अब ऐसे बहुत सारे सवाल बना सकते हैं अनगिनत, ठीक है, बहुत सारे अनगिनत सवाल बना सकते हैं, है ना। देखो एक्सीलरेशन आप तुरंत भी निकाल सकते थे, net pulling force upon total mass. मैंने आपको सिखाया एनएलएम में, यहाँ से खींचने वाला 50 था, उल्टे डायरेक्शन में खींचने वाला 40 था, net pulling force upon total mass करके एक्सीलरेशन आपका तुरंत आ जा रहा है, ठीक है। अब देखिए, अब अगला सवाल क्या है आपके सामने। अगला सवाल एनएलएम भी मिक्स है, center of Mass भी मिक्स है और वेक्टर्स भी मिक्स है, ठीक है। तीन चैप्टर मिला के सवाल है। वेक्टर रिजल्टेंट अगर आपको आना चाहिए, ठीक है। सवाल क्या देखो, find magnitude of acceleration of center of mass, find magnitude of acceleration of center of mass. ये सवाल है। ये इंक्लाइन प्लेन है बच्चे, ये 30 डिग्री है, ये 60 डिग्री फिक्स्ड है इंक्लाइन प्लेन, है ना। डब्बे को यहाँ पे रखा है, ये एम वन डब्बा है, पुली से बांध के डब्बे टू को यहाँ पे रखा है, ये एम टू डब्बा है, ठीक है। मास दे देते हैं यार दोस्तों, ये टू के जी मास दे देते हैं, ठीक है, ये टू के जी हो गया। और इसको मास क्या दे यार, ठीक है, बताओ बताओ, हम्म, इसको क्या दे बताओ, इसको हम टू रूट थ्री के जी मास दे, हम्म, ठीक है, ये मास दे दिया। सवाल है एक्सीलरेशन center of Mass जो ब्लॉक्स का है, ऑफ ब्लॉक्स, उसका वेक्टर नहीं पूछा इस बार, उसका मैग्नीट्यूड पूछा है। एक्सीलरेशन जो आएगा ना center of Mass का, उसका मैग्नीट्यूड बताना है। तो ये मैं आप पे छोड़ रहा हूं, एक बार आप खुद से तो करो, थर्टी फोर्टी सेकेंड थोड़ा सोचने का समय दिया जाता है बच्चों को, उसके बाद हम आएंगे पिक्चर में। अभी तो हम पिक्चर से ही गायब हैं, अभी आप हो और आपका सवाल है और आपके कंसेप्ट है। बताइए फटाफट से, बताइए बच्चों।
नहीं, मैं तो हूँ ही नहीं पिक्चर में, आपको अकेले ही करना है ये सवाल। देखिए कौन बच्चे कितने कर पाएँगे। <laughs> Thank you so much, thank you so much बेटा। यस है ना। और बताइए हर्ष प्लीज बेटा, हम Indore में ही हैं, आप कहाँ हो? यस बिल्कुल हर्ष प्लेस, आओ बताइए बताइए फटाफट से बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चों। Yes <laughs> thank you so much बेटा Charvi, thank you so much Satvik, बहुत सारा प्यार बच्चे। यस आ जाओ आ जाओ आ जाओ। हाँ हर्ष प्ले नेक्स्ट वीक में आएँगे बेटा, हम विजयनगर सेंटर पे आएँगे नेक्स्ट वीक। यस आ जाओ, ठीक है चलें। आपका पूरा नाम क्या है हर्ष, बताओ। आओ ठीक है। अब देखो इसका पहले तो एक्सिलरेशन निकालना है इंडिविजुअल डब्बों का, तो याद करो मैं आपको सिखा देता हूँ ये एनएलएम में कैसे किया था। इसका M one G sine theta one इधर से लग रहा है, इसको खींचने वाला M two G sine theta two इधर से लग रहा है। अब जो नेट एक्सिलरेशन है बेटा वो भारी वाले की तरफ होगा, नेट पुलिंग फोर्स में दोनों माइनस हो जाएँगे और मास में टोटल मास डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, ये आपका कंप्लीट पैटर्न। इधर से खींचने वाला क्या हो गया, एम जी साइन सिक्सटी। ठीक है, तो रूट थ्री बाई टू रख दो जरा, टू से टू कट गया, ये आ गया थर्टी। तो इधर से खींचने वाला थर्टी है बेटा, इधर से खींचने वाला क्या है, एम जी साइन थर्टी बेटा। आपने क्या किया, इस तरीके से किया, टू से टू कैंसिल, दस बचा इधर से। तो पहले तो इंडिविजुअल एक्सिलरेशन निकालना है, तो नेट पुलिंग फोर्स में इधर से तीस है, माइनस दस अपॉन टोटल मास, तो क्या हो गया ये, है ना, टू कॉमन लेके काट दे, तो ये एक्सेलरेशन है, इसे मैं ये कह देता हूँ ए, ये एक्सेलरेशन। अब अगर आप ध्यान से देखो तो मेरे को center of Mass का एक्सेलरेशन चाहिए, नहीं, ये 90 डिग्री, ये एम वन ए वन, इधर आ रहा है एम टू ए टू, तो center of Mass का एक्सेलरेशन क्या होगा, M one A one vector plus M two A two vector divided by M one plus M two. अब ध्यान से देखना, सर बड़ा कमाल करके दिखाएंगे, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, ये ए तो आ गया दस अपॉन वन प्लस रूट थ्री, तो ये हो गया एम वन इंटू दस अपॉन वन प्लस रूट थ्री, है ना, का वेक्टर। अभी वेक्टर साइन लगा हुआ है, डायरेक्शन में को पता नहीं, I cap plus J cap में कुछ आएगा, ये भी आई कैप प्लस जे कैप में कुछ आएगा, प्लस एम टू इंटू ये, ठीक है, इसका वेक्टर। अब देखो इसमें से कॉमन कॉमन चीजें अभी मैं निकाल दे रहा हूँ, ठीक है, कॉमन कॉमन चीजें अभी मैं निकाल दे रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से समझना, ठीक है। इससे कॉमन कॉमन चीजें निकाल रहे हैं, one plus root three common ले लिया, ट्वेंटी कॉमन ले लिया, ठीक है, क्या हो गया, one plus root three common, twenty common, ठीक है, टू प्लस रूट थ्री कॉमन, ठीक है। फिर चले आगे, पक्का कंफर्म, शाबाश। अब देखो क्या करेंगे, ठीक है, अब देखो क्या करेंगे हम। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे बचा क्या हमारे पास, यहाँ पे वन का वेक्टर प्लस रूट थ्री का वेक्टर। अब बच्चों ध्यान से देखो आप, ठीक है, ये दो वेक्टर जो हैं, ये वेक्टर आपस में कैसे हैं, किस तरीके से हैं, 90 डिग्री पर है। चलो अच्छा एक काम करो, ये भी सर आपने जो किया ना मेरे को तो कंफ्यूजिंग लग रहा है, ठीक है, ये तो सर पता नहीं क्या कर दिया आपने, मेरे को तो बड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है। कोई बात नहीं, छोड़ो बेटा, छोड़ो छोड़ो, हटा दो हटा दो, है ना, ये यहाँ पे जाते ही नहीं हम इस स्टेप पे, पता नहीं क्या कर रहे हो सर आप ये। कोई बात नहीं, अब मैं आपको सिखाता हूँ मस्त तरीका। मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है, मैग्नीट्यूड मतलब इन दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड लेना है। रिजल्टेंट का फॉर्मूला क्या था, A square plus B square plus two A B cos theta, याद है। यहाँ पे दोनों के बीच में थीटा क्या है, 90 डिग्री। तो इस पूरे को एक वेक्टर लीजिए, इस पूरे को एक वेक्टर लीजिए, तो आपका आएगा एम वन ए वन का square plus M two A two का square plus twice M one A one M two A two into cos theta, समझे, whole divided by M one plus M two, समझे, पक्का कंफर्म, यस, शाबाश, बहुत बढ़िया, यस यस। पूरा नाम क्या है, पूरा नाम क्या है हर्ष प्लीज, पूरा नाम क्या है बेटा बताओ।
पूरा नाम क्या है बच्चे, फुल नेम बताओ। आओ अब थीटा को 90 डिग्री रख देना, तो आ गया आपके पास M one A one square plus M two A two square upon M one plus. अब देखो यहाँ पे ए कॉमन है, A square A square, A common है, ए बाहर आ गया, ये हो गया, ठीक है। अब बस वैल्यू रखनी थी आपको, है ना, ये आंसर है बेटा हमारा, ठीक है। तो this was a very good problem. A है ten upon one plus root three, तो वो यहाँ रख दिया ए को ten upon one plus root three into under root two का स्क्वायर प्लस टू रूट थ्री का square upon two plus two root three, ये आंसर है बच्चों, ठीक है। इसको सॉल्व कर लो जल्दी से, ठीक है। ये क्या आ गया, चार, चार तीन बारह, सोलह का रूट चार, दस इंटू चार upon one plus root three into two into one plus root three, effectively आ जाएगा twenty upon one plus root three का स्क्वायर। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, twenty upon one square plus root three का square three four plus two root three, फिर और टू काट दो तो दस upon two plus root three, ये आंसर, ठीक है। समझ गए कैसे क्या? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, हाँ यस। तो आई कैप जे कैप में भी कर सकते हैं। एक बच्चे ने इसका वेक्टर निकाला आई कैप जे कैप में कंपोनेंट लेके, इसका वेक्टर निकाला आई कैप जे कैप में कंपोनेंट लेके, फिर आंसर किया। लेकिन मैंने मैग्नीट्यूड पूछा था तो ये वाला तरीका मेरे को ज़्यादा अच्छा लगता है कि आप इसके ऊपर रिजल्टेंट का फॉर्मूला लगा दीजिए, दिस थिंग, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, थोड़ा सा खराब इसलिए हो गया क्योंकि एक्सिलरेशन का बेटा मैग्नीट्यूड ऐसा है, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं है ना, अपन को तो आईआईटी के बच्चे, अपन थोड़ा बहुत कैलकुलेशन तो आना चाहिए, तो ये तरीका है करने का, समझ गए।
Unacademy. Let's crack it.